नमस्कार दोस्तों, मैं अनुराग आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने इस चैनल Electrical Annu में। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि दो बल्बों को सिरीज में कैसे जोड़ा जाता है और आज मैं बहुत ही सिंपल तरीके से आपको बताऊंगा। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, यहाँ पर हमने दो होल्डर, दो सौ सौ वाट के बल्ब लिए हैं और थोड़ा सा वायर लिया है। तो चलिए होल्डर में कनेक्शन करते हैं सिरीज में। तो सबसे पहले हम होल्डर के जो दोनों कैप हैं उनको खोलकर अलग रख देंगे। ये देखिए, इस तरीके से हमको खोल करके रख लेना है। जैसे दोस्तों मैं बता रहा हूँ सेम आपको वैसे ही करना है। ऐसे रख लिया। उसके बाद हमें ब्लैक वाला वायर उठाना है और ब्लैक वायर पहले होल्डर के किसी भी एक पॉइंट पे हमें जोड़ देना है। तो हम इस वाले पॉइंट पे ब्लैक वायर को जोड़ देंगे। तो ये देखिए दोस्तों, होल्डर के एक पॉइंट पे हमने ब्लैक वाला वायर जोड़ दिया है। अब हमें एक रेड वायर लेना है और दूसरे होल्डर के किसी भी एक पॉइंट पे हम इसको लगा देंगे। ये देखिए दोस्तों, रेड वाला वायर भी हमने लगा दिया है। अब आप थोड़ा सा अच्छे से देख लीजिए, दोनों होल्डर को आपको इस तरह से रखना है। एक होल्डर में ब्लैक वायर लगा देंगे, एक में रेड लगा देंगे। अब दोनों होल्डर के एक एक जो पॉइंट है वो खाली हैं। अब इसमें हमें क्या करना है, एक रेड वायर का टुकड़ा हम और लेंगे और एक सिरा इसमें लगा देंगे और एक सिरा इसमें लगा देंगे, ठीक है। तो ये देखिए दोस्तों, दो होल्डर को हमने सिरीज में कनेक्ट कर दिया है। अब आप देख लीजिए अच्छे से, ठीक है ना। अब चलिए इसको कैप को हम टाइट कर दे रहे हैं और बल्ब को लगा देंगे। तो ये देखिए दोस्तों, दो बल्बों का series connection हमारा कंप्लीट है। अब है टेस्ट करने की बारी। तो हमने सप्लाई में जो है लगा दिया है। अब हम स्विच को ऑन करेंगे। ये देखिए बल्ब हमारा जल गया है और ये दोनों बल्ब सिरीज में जल रहा है। और ये थोड़ा आपको धीमा लग रहा होगा, थोड़ा धीमा ये जल रहा है। ऐसा क्यों है? देखिए, क्योंकि ये सिरीज में लगा हुआ है। सिरीज में क्या होता है, वोल्टेज बढ़ जाता है। अगर मान लीजिए 200 वोल्ट की इस समय सप्लाई अगर आ रही है तो एक बल्ब 100 वोल्ट पे जलेगा, दूसरा भी 100 वोल्ट पे जलेगा, यानी कि 100-100 वोल्ट ये आपस में बांट लेंगे। सिरीज में वोल्टेज हमारा बढ़ जाता है, ठीक है ना। तो आपने अच्छे से जो है समझ लिया है। तो ये है दो बल्बों को सिरीज में जोड़ना कि आपस में किस तरीके से जोड़ते हैं, ठीक है ना। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। इसी तरह का वीडियो अगर देखना है तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, ठीक है।